सो हाय गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में। लाइक आप लोगों ने टाइटल और थंबनेल देख ही लिया होगा कि आज हम लोग बात करने वाले हैं High Probability Order Block के बारे में। मार्केट के अंदर हम लोग कैसे एक high probability order block find करें, एक Valid Order Block, एक हाई एक्यूरेसी वाली Order Block कैसे फाइंड करते हैं। सो, आज की इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं और ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक होता है क्योंकि मार्केट के अंदर बहुत सारे Order Block बनते हैं। जैसे ही मार्केट ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर करती है, जैसे ही अपने स्ट्रक्चर को ब्रेक करती है, तो मार्केट में बहुत सारे Order Block, बहुत सारी poi बनती है। सो इसको लेकर काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं, काफ़ी सारे लोगों को डाउट रहता है कि मार्केट किस Order Block को, किस poi को टच करके अपने ट्रेंड को अगेन कंटिन्यू करेगी। सो इसी टॉपिक के ऊपर गाइस मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि कौन सी मार्केट के अंदर हमारी हाई एक्यूरेसी वाली Order Block होती है, कौन से Order Block को हम लोगों को आइडेंटिफाई करना चाहिए, कौन से poi को हम लोगों को पिक करना चाहिए as a order block, as a poi के लिए। सो आज की वीडियो गाइस बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल है और ऐसे कंटेंट गाइस आप लोगों को यूट्यूब पे बहुत ही कम मिलेंगे, बहुत ही कम देखने को मिलेंगे। सो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, वीडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल है। आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो में आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो वीडियो आप लोग लास्ट तक देखना, वीडियो कहीं पर भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना, CHANNEL को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। और अभी मैं गाइस यूट्यूब पे थोड़ा सा इनएक्टिव हूँ, इसका रीज़न ये है गाइस कि मैं जो कोर्स लॉन्च करने वाला हूँ उनके वीडियोस को मैं रिकॉर्ड करता हूँ, एडिट करता हूँ, तो इसमें काफ़ी सारा जो टाइम है वो मेरा चला जाता है, तो इसीलिए मैं यूट्यूब के वीडियोस के लिए टाइम नहीं निकाल पाता हूँ। सो अभी मैं थोड़ा सा इनएक्टिव हूँ, बट मैं आप लोगों के लिए आगे वीडियोस डालता रहूँगा जैसे ही कोर्स के वीडियो कंप्लीट हो जाते हैं। सो अभी जो कोर्स के वीडियो हैं मैं उनके ऊपर थोड़ा सा काम कर रहा हूँ, कुछ दिन और लगेंगे कंप्लीट होने में। सो आप लोग एक्टिव रहना यूट्यूब पे, बाकी मैं यूट्यूब पे वीडियो डालता रहूँगा आप लोगों के लिए। सो बिना टाइम वेस्ट किए गाइस हम लोग फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट ओवर गाइस, अगर आप लोगों को मार्केट के अंदर एक हाई प्रोबेबिलिटी हाई एक्यूरेसी वाली Order Block मार्क करना है तो सबसे पहले गाइस आप लोगों को ये देखना होगा कि मार्केट का ट्रेंड क्या चला है, अभी मार्केट डाउन ट्रेंड है या अप ट्रेंड है, ये आप लोगों को आइडेंटिफाई करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। मार्केट का ट्रेंड आप लोग आइडेंटिफाई करो, उसके बाद ही गाइस आप लोगों को मार्केट के ट्रेंड के साथ Order Block को आइडेंटिफाई करना है। लाइक मार्केट अगर अप ट्रेंड में है तो आप लोगों को अप ट्रेंड की ही Order Block फाइंड करना है। तो सबसे पहले गाइस आप लोग मार्केट का डायरेक्शन पता करो, उसको आइडेंटिफाई करो, देन आप लोगों को मैं बताता हूँ कि मार्केट के अंदर आप लोग कैसे एक प्रॉपर हाई एक्यूरेसी वाली हाई प्रोबेबिलिटी वाली Order Block मार्क कर सकते हो। सो चलिए अभी यहाँ पर आप लोग देख सकते हो गाइस, ये एक हमारी अप ट्रेंड मार्केट है और यहाँ से मैं चलिए आप लोगों को दिखाता हूँ कैसे आप लोग मार्केट के अंदर ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होने के बाद जो तीन चार ऑर्डर ब्लॉक बनते हैं, मतलब कि चार पांच भी बन जाते हैं कभी कभी। तो उनमें से किस ऑर्डर ब्लॉक को हम लोगों को पिक करना चाहिए, कौन से ऑर्डर ब्लॉक को प्रॉपर मार्क करना चाहिए, तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग अब डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर गाइस मार्केट ने इस वाले हाई को ब्रेक किया, तो ये हो गया गाइस हमारा प्रॉपर ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। अब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर करने से पहले मार्केट ने यहाँ पर आप लोग देखो ये एक पुल बैक लिया था, तो ये एज हमारा इंड्यूसमेंट का काम करेगा। सो आप लोगों को इंड्यूसमेंट के नीचे ही ऑर्डर ब्लॉक को आइडेंटिफाई करना है, उसके ऊपर आप लोगों को ऑर्डर ब्लॉक पीवाई नहीं मार्क करनी है, ऐसी गलती आप लोग कभी मत करना। मार्केट अगर ब्रेक करती है तो फर्स्ट इंटरनल लो को लेना कंपलसरी होता है मार्केट को, उसके बाद ही आप लोग उसके नीचे ऑर्डर ब्लॉक को आइडेंटिफाई करना। सो यहाँ पर मार्केट ने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कर दिया है और इंड्यूसमेंट भी ले लिया है। अब मार्केट में हमारी जो ऑर्डर ब्लॉक है वो कहाँ कहाँ पर बन सकती है। सो यहाँ पर गाइस आप लोग देखो, सबसे पहले मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, थोड़ा सा आप लोगों को समझ में आए। सो यहाँ पर गाइस कुछ लोग इस वाले कैंडल को as a order block mark कर लेंगे, अपना ऑर्डर ब्लॉक इसको कंसीडर कर लेंगे, और कुछ लोग यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो इस वाले कैंडल को as a order block mark कर लेंगे। सो यहाँ पर कैसे पता करेगा इसकी इसी दो ऑर्डर ब्लॉक को मार्केट टच करेगी या इनको फेल कर देगी, कैसे हम लोग कंफर्म करें कि ये एक हाई प्रोबेबिलिटी है, हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक है, इसको कैसे हम लोग आइडेंटिफाई करें। सो, अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बताऊं गाइस, तो देखो जिस ऑर्डर ब्लॉक को आप लोग मार्क करते हो मार्केट के अंदर, सबसे पहले आप लोग थोड़ा सा लॉजिक समझो इसके अंदर क्या होता है, मार्केट के अंदर कैसे एक हाई प्रोबेबिलिटी हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक मिलती है हम लोगों को। तो इसका लॉजिक थोड़ा सा आप लोग समझो। देखो मार्केट के अंदर आप लोग जिस भी कैंडल को as a order block mark करते हो वो कैंडल अपनी प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप करनी होनी चाहिए। मतलब गाइस आप लोग मार्केट के अंदर जिस कैंडल को एज अ ऑर्डर ब्लॉक के लिए कंसीडर करते हो वो कैंडल अपने प्रीवियस कैंडल को ब्रेक करना चाहिए या स्वीप करना चाहिए। मैं आप लोगों को थोड़ा सा एग्जांपल के साथ दिखाता हूँ। लाइक यहाँ पर आप लोग देखो, अगर आप लोग देखोगे तो मार्केट में ये कैंडल जो है हम लोग एज अ ऑर्डर ब्लॉक इसको मार्क करेंगे। कुछ लोग तो इस वाले कैंडल को मार्क करेंगे, बट ये वाली जो हमारी कैंडल है ये इनसाइड कैंडल है, तो इसको आप लोगों को मार्क नहीं करना है। सो हमारी ऑर्डर ब्लॉक जो है कुछ ये वाली कैंडल है, इसको हम लोग as a order block mark करेंगे। सो इस कैंडल को गाइस मैंने क्यों as a order block mark किया, क्यों इसको मैंने हाई प्रोबेबिलिटी ऑर्डर ब्लॉक बोला, अब इसका लॉजिक आप लोग समझो। देखो मार्केट में ये जो कैंडल है, इस कैंडल ने अपनी प्रीवियस कैंडल की जो लो है उसको स्वीप किया है, मतलब कि इसकी लिक्विडिटी को स्वीप किया है। और ये जो कैंडल है गाइस ये एक हमारी प्रॉपर हाई प्रोबेबिलिटी वाली ऑर्डर ब्लॉक है। सो इस तरह से गाइस आप लोगों को मार्केट के अंदर अगर ऑर्डर ब्लॉक मिलती है, कैंडल मिलती है, तो आप लोग इसी तरह से अपने चार्ट के ऊपर प्रॉपर हाई प्रोबेबिलिटी वाली, हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक मार्क कर सकते हो। लाइक अगर आप लोग देखोगे तो इस कैंडल को जब मैंने ऑर्डर ब्लॉक मार्क किया और मार्केट ने क्या किया, इसको टच किया इंड्यूसमेंट लेने के बाद, और मार्केट ने गाइस यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो सिर्फ यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल बनी, यहाँ पर कोई भी रेड कैंडल नहीं मिली है। एक वन वे में मार्केट ने अपने ट्रेंड को कंटिन्यू किया है। सो इस तरह से गाइस आप लोगों को मार्केट के अंदर कोई भी ऑर्डर ब्लॉक मिलती है, कितने भी ऑर्डर ब्लॉक मिलते हैं, सो आप लोगों को यही लॉजिक देखना है, यही आप लोगों को पॉइंट देखना है। फर्स्ट पॉइंट यही देखना है कि मार्केट में जिस कैंडल को आप लोग as a order block consider कर रहे हो, क्या उस कैंडल ने अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप की है, इसको आप लोगों को आइडेंटिफाई करना होगा। सो अगर आप लोग देखोगे तो मार्केट ने प्रॉपर इस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप की है और क्लोजिंग इस कैंडल के हाई के ऊपर दी है। सो इस तरह से आप लोग देखो तो यहाँ पर ये प्रॉपर ऑर्डर ब्लॉक बन रहा है। अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर भी मार्केट ने प्रॉपर यहाँ पर इसको स्वीप किया है, बट इसके पीछे भी लॉजिक है गाइस। इसको मैंने एज अ ऑर्डर ब्लॉक क्यों नहीं मार्क किया, इसके पीछे और तीन चार पॉइंट है। वो सारे पॉइंट मैं अपने कोर्स के अंदर वहाँ पर इन्वॉल्व करूँगा, वहाँ पर मैं आप लोगों को अच्छे से बताऊंगा कि एक High Probability Order Block कैसे मार्क करते हैं। बट यहाँ पर मैं जो बता रहा हूँ ये भी बहुत ही इंफॉर्मेटिव है कि आप लोगों को यही देखना है कि मार्केट अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी ले, तभी आप लोगों को वो कैंडल मार्क करनी है एज अ ऑर्डर ब्लॉक। वो भी आप लोगों को बहुत ही अच्छे से वर्क करती हुई दिखेगी। अभी मैं आप लोगों को आगे और भी एग्जांपल दिखाऊंगा, ये तो बस फर्स्ट एग्जांपल है। अगर आप लोग देखोगे तो मार्केट ने इस कैंडल ने इस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप की है और प्रॉपर ऑर्डर ब्लॉक बना हाई एक्यूरेसी वाला, और मार्केट टच करने के बाद देख लो आप लोग मार्केट यहाँ से क्या किया है, एक वन वे में मार्केट ने अपने ट्रेंड को कंटिन्यू किया है और break of stracture किया है। अब इस तरह से गाइस आप लोगों को अगेन यहाँ पर मैं दिखाता हूँ थोड़ा सा कि आप लोग कैसे अपने चार्ट पे कैसे हाई प्रोबेबिलिटी हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक मार्क कर सकते हो। सो यहाँ पर फिर से मैं आप लोगों को थोड़ा सा दिखाता हूँ। देखो मार्केट ने break of stracture किया, बट यहाँ पर मार्केट किसी भी ऑर्डर ब्लॉक को टच नहीं किया, सिर्फ इम्बैलेंस को फिल करके मार्केट ऊपर चली गई। और उसके बाद आप लोग देखो मार्केट ने अगेन break of stracture किया। अब break of stracture करने से पहले मार्केट का ये एक पुल बैक था, मार्केट ने इसको लिया, इंड्यूसमेंट लिया। अब हम लोगों को यहाँ से अपने ऑर्डर ब्लॉक को आइडेंटिफाई करना है। सो मैं इसको पहले डिलीट कर देता हूँ ताकि आप लोगों को समझाने में थोड़ा आसानी हो। सो, अब यहाँ पर गाइस आप लोग देखो मार्केट ने इंड्यूसमेंट लिया। अब इसके नीचे ही हम लोगों को अपने ऑर्डर ब्लॉक को आइडेंटिफाई करना है। सो, हम लोग सबसे पहले बॉटम से स्टार्ट करते हैं। अब कुछ लोग इस वाले ऑर्डर ब्लॉक को मार्क करेंगे, आ, कुछ लोग इस वाले ऑर्डर ब्लॉक को मार्क कर लेंगे। यहाँ पर ये हमारी एक कैंडल पड़ी है, इसको कुछ लोग ऑर्डर ब्लॉक मार्क कर लेंगे और ये तो पहले से मिटिगेट है इस पुल बैक से, तो कुछ लोग यहाँ पर इस वाले ऑर्डर ब्लॉक को मार्क करेंगे। सो, इनमें से गाइस हमारी कौन सी हाई प्रोबेबिलिटी हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक है, इसको कैसे आइडेंटिफाई करें। सो, सबसे पहले हम लोग बॉटम से देखते हैं। अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे गाइस तो इस वाले ऑर्डर ब्लॉक को अगर आपने मार्क किया है तो इसने किसी भी प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप नहीं की है, तो ये जो कैंडल है गाइस, ये जो ऑर्डर ब्लॉक है इनवैलिड हो जाएगी। तो इसको आप लोगों को डिलीट कर देना है। कुछ इसी तरह से आप लोगों को अपने चार्ट के ऊपर करना है। अब अगेन आप लोग देखोगे तो आपने इस वाले कैंडल को, रेड कैंडल को मार्क किया, तो रेड कैंडल को मार्क किया तो इस कैंडल ने क्या अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप की है। तो अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पर इस कैंडल ने कोई भी लिक्विडिटी स्वीप नहीं की है। सो अब ये जो कैंडल है गाइस ये इनवैलिड हो गई ऑर्डर ब्लॉक के लिए। अब अगर हम लोग गाइस देखें तो इस कैंडल ने क्या किया है, अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप की है और इसके लो के ऊपर क्लोजिंग दी है। सो ये जो कैंडल है गाइस, ये वाली कैंडल, ये एक हाई प्रोबेबिलिटी ऑर्डर ब्लॉक बन जाएगी। सो इसको क्या करेंगे हम लोग, as a order block mark कर लेंगे। तो हमारी जो बॉटम वाली ऑर्डर ब्लॉक है ये एक तो ये हो गई हाई प्रोबेबिलिटी ऑर्डर ब्लॉक। अब उसके बाद अगर आप लोग देखोगे तो मार्केट में यहाँ से मार्केट ये पुल बैक देने के बाद इसको मिटिगेट कर दिया था। अब यहाँ पर आप लोग देखो तो ये हमारी एक प्रॉपर ऑर्डर ब्लॉक है। क्यों? क्योंकि मार्केट ने अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी को स्वीप किया है और क्लोजिंग उस कैंडल के ऊपर की है। सो ये भी हमारी एक हाई प्रोबेबिलिटी ऑर्डर ब्लॉक है। सो अगर आप लोग देखोगे गाइस तो यहाँ पर आप लोग देखो मार्केट ने इस वाले ऑर्डर ब्लॉक को टच किया, टच करने के बाद सिर्फ इसके लिक्विडिटी को स्वीप किया है। क्या किया है, इसके लिक्विडिटी को स्वीप किया है और मार्केट ने प्रॉपर अपने ट्रेंड को कंटिन्यू किया है। और अगर आप लोग देखोगे गाइस तो ये वाली ऑर्डर ब्लॉक भी हमारी एक प्रॉपर हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक थी। तो मार्केट ने क्या किया, सिर्फ तीन या चार पिप रहते ही मार्केट इसको टच नहीं किया, बट मार्केट ने ऊपर अपने ट्रेंड को कंटिन्यू किया। सो ये वाली ऑर्डर ब्लॉक भी हमारी प्रॉपर वर्क कर गई। मार्केट में गाइस अगर आप लोगों को कुछ ऐसा सिनेरियो मिलता है कि ऑर्डर ब्लॉक के आसपास आए और तीन चार पिप पाँच पिप के आसपास रहते ही मार्केट ऊपर चली जाए तो वहां से आप लोग प्रॉपर एंट्री ले सकते हो। सो मार्केट ने प्रॉपर वही किया है, तीन चार पिप रहते ही मार्केट ने इसको टच नहीं किया और मार्केट ने अपने ट्रेंड को कंटिन्यू किया। बट ये वाली जो हमारी ऑर्डर ब्लॉक थी प्रॉपर वर्क कर गई। क्यों? क्योंकि मार्केट ने यहाँ पर अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप की थी और इसको कुछ लोग ब्रेकआउट बोलेंगे, बट ये हमारी जो पीवाई है ऑर्डर ब्लॉक है ये फेल नहीं हुई, बस मार्केट ने लिक्विडिटी स्वीप की है और क्लोजिंग इसके ऊपर की है। सो ये ऑर्डर ब्लॉक प्रॉपर वर्क की है। अगर आप लोग देखोगे तो मार्केट ने वन वे में एक प्रॉपर हाई स्पाइक लगा के मार्केट ने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया। अब उससे पहले गाइस यहाँ पर मैं थोड़ा सा आप लोगों को और एग्जांपल देता हूँ। देखो मार्केट में अगर हम लोग देखें तो ये जो इंटरनल स्ट्रक्चर बना है हमारा, यहाँ पर भी एक प्रॉपर ऑर्डर ब्लॉक हमारा बना है। अगर आप लोग देखोगे तो इस हाई को जब मार्केट ने ब्रेक किया तो ये हो गया गाइस हमारा proper minor break of structure. अब अगर आप लोग देखोगे तो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ, उससे पहले मार्केट का ये पुल बैक था, प्रॉपर हमारा इंड्यूसमेंट हुआ। माइनर स्ट्रक्चर में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ।
ये हो गया इंड्यूसमेंट। अब इंड्यूसमेंट के नीचे आप लोग देखो कितने ऑर्डर ब्लॉक है हमारे। अगर आप लोग देखोगे तो फर्स्ट ऑर्डर ब्लॉक ये है हमारी, इसको कुछ लोग मार्क करेंगे और कुछ लोग इस वाले ऑर्डर ब्लॉक को मार्क करेंगे, और यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे कुछ लोग इस वाले POI को मार्क करेंगे, ऑर्डर ब्लॉक को मार्क करेंगे। तो इनमें से हमारी कौन सी प्रॉपर हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक है, इसको कैसे आइडेंटिफाई करना है, मैंने आप लोगों को क्या बोला, मार्केट में आप लोग जिस कैंडल को as a order block mark करते हो पहले तो उसको देखो कि मार्केट ने क्या अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप की है कि नहीं। तो यहाँ पर गाइस अगर आप लोग फर्स्ट वाले ऑर्डर ब्लॉक को देखोगे तो आपने जिस कैंडल को as a order block mark किया है तो उस कैंडल ने, उस रेड कैंडल ने अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप नहीं की। बट अगर आप लोग इस वाले कैंडल को देखोगे तो इसने इस वाले कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप की है, बट इसको मार्केट ने क्यों रिस्पेक्ट नहीं किया, इसके पीछे भी लॉजिक है। तो इन सभी लॉजिक को गाइस मैं अपने कोर्स के अंदर अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। सो आप लोग इसको बस इतना ही समझो कि मार्केट के प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप होनी चाहिए, वो भी बहुत ही प्रॉपर वर्क करती है। यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, फर्स्ट ऑर्डर ब्लॉक हमारा फेल हुआ, कोई बात नहीं। अगर आप लोग देखोगे तो इस कैंडल को मैंने जो ऑर्डर ब्लॉक मार्क किया है, इस कैंडल ने अपनी प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप की है और क्लोजिंग ऊपर की है, तो ये हमारी एक हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक हुई। बट कुछ लोग यहाँ पर इस वाले कैंडल को अपना प्रीवियस कैंडल मान रहे होंगे, बट इसने गाइस अपने प्रीवियस कैंडल के ना ही हाई को ब्रेक किया है और ना ही लो को ब्रेक किया है, तो ये एक इनसाइड कैंडल हुई। सो इसके बगल वाली जो कैंडल है, इस कैंडल ने अपने इस वाले कैंडल को ब्रेक किया, स्वीप किया, तो ये हमारी कैंडल प्रॉपर एक एज आ ऑर्डर ब्लॉक के लिए कंसीडर होगी। सो ये वाली जो कैंडल है गाइस प्रॉपर ऑर्डर ब्लॉक के लिए कंफर्म हुई, हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक बनी और मार्केट ने गाइस ऑर्डर ब्लॉक को टच करने के बाद प्रॉपर अपना ट्रेंड कंटिन्यू किया। सो ये था गाइस हमारा minor break of structure. Minor structure के अंदर हमने इस ऑर्डर ब्लॉक को आइडेंटिफाई किया। अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाऊं तो यहाँ पर भी एक प्रॉपर ऑर्डर ब्लॉक बन रहा है आप लोगों के लिए। सो यहाँ पर गाइस अगर आप लोग देखोगे तो माइनर स्ट्रक्चर में हम लोग इस वाले लो को एज आ अपना ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंसीडर कर लेते हैं। आप लोग मान के चलो इसको मैंने अपना ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कंसीडर कर लिया माइनर स्ट्रक्चर में। अब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होने के बाद गाइस मार्केट ने ये एक फर्स्ट पुल बैक लिया था, तो ये हमारा प्रॉपर एक इंड्यूसमेंट लेवल था। अब कुछ लोग गाइस इस वाले पुल बैक को भी अपना as a valid pull back mark करेंगे और बोलेंगे कि ये एक प्रॉपर इंड्यूसमेंट है माइनर स्ट्रक्चर में, तो मार्केट ने प्रॉपर इंड्यूसमेंट लिया है तो मार्केट का स्ट्रक्चर कंफर्म हो गया। बट गाइस अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं तो जो मार्केट ने यहाँ से ब्रेक किया, इस कैंडल से जब इसको ब्रेक किया तो इस कैंडल का लो इस पॉइंट पे था और हाई इस पॉइंट पे था। तो मार्केट में जो कैंडल्स बनी है, ग्रीन कैंडल्स जो पुल बैक लिया है, तो यहाँ पर ना इस कैंडल का लो ब्रेक किया है, ना ही इस कैंडल की हाई को ब्रेक किया है। तो यहाँ से गाइस जो हमारा ये पुल बैक हुआ है ये एक इनवैलिड पुल बैक है, क्योंकि मार्केट ने अपने प्रीवियस कैंडल के ना ही लो को ब्रेक किया है ना ही हाई को ब्रेक किया है। तो ये एक इनसाइड कैंडल है, तो ये हमारा जो पुल बैक है इनवैलिड है। सो इसको हम लोग वैलिड पुल बैक नहीं मार्क करेंगे। और उसके बाद जब मार्केट ने अपना अगेन एक पुल बैक लिया तो ये प्रॉपर पुल बैक था, इसको हम लोग एज आ इंड्यूसमेंट मार्क करेंगे माइनर स्ट्रक्चर में। सो यहाँ पर अगर इस मार्केट ने माइनर स्ट्रक्चर में अपने इंड्यूसमेंट को लिया जो कि इस पॉइंट पे था। अब हम लोगों को अपने ऑर्डर ब्लॉक को आइडेंटिफाई करना है। सो अगर आप लोग देखोगे तो हम लोग इस वाले कैंडल को as a order block mark करेंगे। क्यों? क्योंकि मार्केट ने अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी को स्वीप किया है और क्लोजिंग इसके नीचे की है। तो ये एक हमारी एक proper high probability order block बन रही है जो कि हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक है। अब अगर आप लोग देखोगे गाइज तो मार्केट ने क्या किया, break of structure inducement minor structure में, और ये एक proper high probability order block बन रही थी क्योंकि मार्केट ने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी को स्वीप किया है, क्लोजिंग नीचे की है। तो ये एक प्रॉपर हाई प्रोबेबिलिटी वाली हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक थी। तो मार्केट ने ऑर्डर ब्लॉक को टच किया और मार्केट ने यहाँ पर देखो गाइस क्या किया, मार्केट ने प्रॉपर आप लोगों को अच्छा खासा ट्रेड दिया, like one is to three, one is to four का जो टारगेट था आप लोगों को दिया। जो स्काल्पर होते हैं, जो स्कैल्पिंग करते हैं, उनको प्रॉपर यहाँ पर अच्छा खासा टारगेट मिल गया। One is to three, one is to four बहुत होता है। तो इस तरह से गाइस आप लोगों को अपने चार्ट के ऊपर ऑर्डर ब्लॉक को आइडेंटिफाई करना है। मार्केट के अंदर कितने भी ऑर्डर ब्लॉक बन रहे हों, कितने भी ऑर्डर ब्लॉक आप लोगों को दिखे, अगर आप लोगों को कुछ ऐसा पॉइंट, कुछ ऐसे पीवाई मिलते हैं, ऐसे कैंडल मिलते हैं, तो आप लोग उसी को अपना as a order block confirm करो, कंसीडर करो और बाकी ऑर्डर ब्लॉक को डिलीट करो, उसको रिमूव कर दो। क्यों? क्योंकि वो सारे फेल हो जाएंगे। और जो आपकी हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक है कुछ इस तरह से आप लोगों को अच्छी खासी ट्रेड दे के जाएंगी। और अगर गाइस मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाऊं तो आप लोग यहाँ पर भी देख सकते हो प्रॉपर मार्केट ने क्या किया है, अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी को स्वीप किया है, क्लोजिंग इसके ऊपर की है। सो ये हमारी एक हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक बनी और मार्केट ने क्या किया, अपने इसी ऑर्डर ब्लॉक को टच किया और मार्केट ने अपने ट्रेंड को कंटिन्यू किया। सो इस तरह से गाइस हमारे ऑर्डर ब्लॉक वर्क करते हैं, जो हाई प्रोबेबिलिटी वाले होते हैं, जो हाई एक्यूरेसी वाले होते हैं, जिसको टच करने के बाद गाइस मार्केट प्रॉपर अपने ट्रेंड को कंटिन्यू करेगी। सो इस तरह से गाइस आप लोगों को मार्केट के अंदर अपने ऑर्डर ब्लॉक को आइडेंटिफाई करना है, अपने पीवाई को आइडेंटिफाई करना है। सो आप लोगों को ऐसे पीवाई मिलते हैं आपके चार्ट पे, तो आप लोग उन्हीं ऑर्डर ब्लॉक को अपना ऑर्डर ब्लॉक कंसीडर करो, बाकी ऑर्डर ब्लॉक को रिमूव करो क्योंकि वो सारे फेल हो जाएंगे।
तो कुछ इस तरह से गाइस आप लोगों को मार्केट के अंदर अपने ऑर्डर ब्लॉक को आइडेंटिफाई करना है जिसने अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी प्रॉपर स्वीप की है और क्लोजिंग उसके नीचे की है, तो वो एक हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक बन जाती है और मार्केट डेफिनेटली उसमें टच करने के बाद आप लोगों को अच्छा खासा ट्रेड देगी। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, आप लोगों के सामने एग्जाम्पल है, मार्केट ने इस वाले ऑर्डर ब्लॉक को टच किया जिसने अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप की थी, प्रॉपर मार्केट ने अपने ट्रेंड को कंटिन्यू किया। लाइक यहाँ पर भी मार्केट का एक प्रॉपर ऑर्डर ब्लॉक था हाई प्रोबेबिलिटी वाला, यहाँ पर भी मार्केट ने प्रॉपर अपने ट्रेंड को कंटिन्यू किया और यहाँ पर भी मार्केट ने प्रॉपर इसको टच करने के बाद वन वे में कोई भी यहाँ पर रेड कैंडल नहीं बनी है, प्रॉपर मार्केट ने ट्रेंड को कंटिन्यू किया। और यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हो प्रॉपर लिक्विडिटी स्वीप है मार्केट में, ये प्रॉपर एक हाई प्रोबेबिलिटी वाली ऑर्डर ब्लॉक थी, मार्केट ने प्रॉपर टच किया, टच करने के बाद अपनी ट्रेंड को कंटिन्यू किया। सो इस तरह से गाइस आप लोगों को चार्ट के ऊपर आइडेंटिफाई करना है प्रॉपर ऑर्डर ब्लॉक के लिए। आप लोगों को बस यही याद रखना है कि मार्केट ने अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप की है कि नहीं। अगर मार्केट ने अपने प्रीवियस कैंडल की लिक्विडिटी स्वीप की है तो उसको आप लोग एक हाई एक्यूरेसी वाली ऑर्डर ब्लॉक कंसीडर कर सकते हो। उसमें अगर मार्केट आएगी तो डेफिनेटली आप लोगों को अच्छा खासा ट्रेड दे के जाएगी। सो इसको गाइस आप लोग अपने चार्ट के ऊपर अप्लाई करो, अपने चार्ट के ऊपर बैक टेस्ट करो, आप लोगों को दिखेगा कि मार्केट में आप लोगों की जो ऑर्डर ब्लॉक है उसकी एक्यूरेसी बहुत ही अच्छी निकल कर आ रही है। सो आप लोग अपने चार्ट के ऊपर इसको बैक टेस्ट करो, आप लोगों को दिखेगा कि आप लोगों का जो रिजल्ट है वो बहुत ही अच्छा निकल कर आ रहा है। सो इस वीडियो के अंदर गाइस इतना ही कुछ था। आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। सो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसे कंटेंट पाने के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, TELEGRAM को भी ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो इस वीडियो के अंदर इतना ही कुछ था। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।